Power Sector, सोलर सेक्टर, ये रिन्यूएबल एनर्जी और ग्रीन एनर्जी जो छः महीना पहले बताए थे दोस्तों, सभी पाँच गुना से कम किसी का नहीं हुआ है। और फिर इस गिरावट में रिन्यूएबल एनर्जी और सोलर एनर्जी और पावर एनर्जी और ग्रीन एनर्जी सब एक ही एनर्जी है और सबका अलग अलग तरीका है प्रोडक्शन का, जनरेशन का। दोस्तों कुछ पानी से ये तैयार होते हैं, कुछ कोयले से तैयार होते हैं बिजली, कुछ और कुछ हवा और सूरज के प्रकाश से, तो कोई समुद्र की लहरों से भी बिजली पैदा होती है। कोयला बिजली, पानी बिजली, पन बिजली कहते हैं। हवा और हवा और समुद्र की लहरों से जो तैयार होती है उसको रिन्यूएबल एनर्जी बोलते हैं, और जो सूरज के प्रकाश से बोलते हैं उसको सोलर एनर्जी बोलते हैं। सभी लोग इतना तो जानते होंगे, हम इसलिए पढ़ाते हैं कि कुछ ऐसे भी लोग हैं, मैं बोलता हूँ बार बार कि हमारे सिखाने का तरीका अलग है, हमारा एक ही प्रण है। हमारा पिछला वीडियो देखिए कि इस चैनल को बनाने के मक, पीछे मकसद क्या है। हम जो भी बातें बोलते हैं दोस्तों, ये आपको सिखाने के लिए, और मेरा प्रण है इस चैनल को बनाने के लिए, जिसको स्टॉक स्टॉक मार्केट में आप उनको कुछ भी जानकारी नहीं है, उनके लिए ये चैनल हम बनाए हैं। और हम ये घड़ियालों और मगरमच्छों के लिए सिर्फ इंट्राडे और ऑप्शन और पुट कॉल और फ्यूचर के लिए हम नहीं बनाए हैं। और जो उसका भी हम देते हैं, लेकिन सुबह सात बजे देते हैं, सात बजे सुबह देते हैं और एक बार रात में देते हैं, दो बार देते हैं। अगर उनको भी अच्छा लगता है ये चैनल तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, हम मना थोड़ी कर रहे हैं किसी को, लेकिन ये चैनल स्पेशल हम बनाए हैं उन लोगों के लिए जो शेयर मार्केट की बारीकियों को नहीं जानते हैं, उन शेयर मार्केट के दलालों को और और धोखेबाजों को जो पुट कॉल के नाम पे एक लाख से डेढ़ लाख रुपया सालाना लेते हैं और सप्ताह में चार हज़ार रुपया महीना लेते हैं, बोलते हैं दो कॉल बताएंगे, उनके लिए हम नहीं बनाए। हम उनके लिए बनाए हैं कि इन जैसे लोगों से बचने के लिए और कैसे लोग नए लोग फंसे नहीं और उनका नुकसान नहीं हो और शेयर मार्केट को जुए का अड्डा न समझे दोस्तों, इसके लिए हम बनाए हैं। चलिए हम बता दें आईपीओ कब आता है और कब लेना चाहिए, नहीं मिला तो कब लेना चाहिए और मिल गया तो क्या करना चाहिए। हमारा पिछला वीडियो देख लीजिए, तब आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए हम बता दें आपको कि power sector, solar sector, renewable energy और ग्रीन एनर्जी के जो स्टॉक हैं उसमें से सबसे अच्छा अपडेट करके बता रहे हैं। हमने छः महीना पहले भी बताया था और छः महीना बाद भी फिर हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। आज 27 जनवरी 2022 Intraday Tech Mumbai MBA VK Singh advice कर रहे हैं। energySector से जुड़े हुए, निफ्टी एनर्जी से जुड़े हुए जो स्टॉक आप अपडेट कर लीजिए। पीछे का बात हम नहीं करेंगे, पीछे का बुकिंग, प्रॉफिट बुकिंग हमने कर लिया, आप लोग भी कर लिए तो ठीक है, वरना हम जो बोलते हैं सभी के लिए बराबर बोलते हैं। जिसको रखना है रखे, नहीं रखना हम तो प्रॉफिट बुक करना जानते हैं बस। इसमें सबसे बड़ा स्टॉक हमारे सामने आ रहा है टाटा पावर और इंडियन एक्सचेंज एनर्जी और national thermal power corporation NTPC और sjvn और और अडानी ग्रीन पावर और अडानी पावर, दूसरा जेपी पावर और जितने Penny स्टॉक है उसका भी हम नाम लेंगे, उसमें से कौन कौन सा लेना वो भी हम बता दें आपको। ये सोलर सेक्टर और रिन्यूएबल एनर्जी के जो स्टॉक आपने रखा है उसको आप रखे रहिए। और ये जितने भी स्टॉक बताएं उसके बाद ये तीन स्टॉक हमारे और रडार पे आए हैं जो इतना ज़बरदस्त ये आपको मिलने वाले हैं कि ऐसा स्टॉक ये पूरे एक साल के इस चैनल में पहली बार आया है दोस्तों। जान लीजिए कौन सा स्टॉक है। और ये पंद्रह पैसा का स्टॉक है Power Sector का, जो कभी भी पंद्रह सौ हो सकता है दोस्तों। जी हाँ, पंद्रह पैसे का स्टॉक Power Sector का है जो पंद्रह सौ कभी भी हो सकता है। और इतना बढ़िया जो ये बहुत बड़ा, ये दुनिया के सभी देशों में काम कर, करता था और ये अब इसको बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिला है और इसका नाम हमें आपको बता देता हूँ दोस्तों। चलिए उसके पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी प्रॉफिट हो दोस्तों। जी हाँ, हम बता दें ये आपको national stock exchange, Bombay stock exchange दोनों में लिस्टेड है और ये निफ्टी 500, निफ्टी 150 100, निफ्टी 250 100 लगभग सभी इंडेक्स में ये आपको मिलेगा। और ये पंद्रह पैसे का स्टॉक कभी भी पंद्रह सौ हो सकता है। Power Sector का सबसे सस्ता Penny शेयर भाव पंद्रह पैसा। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले हमने बताया था आपको Orient Green Power, Suzlon Energy, Urja Global और अडानी ग्रीन बताया था आपको, NTPC बताया था, एनएचपीसी बताया था, सुज sjvn बताया था, और टाटा पावर बताया था, और उसमें और एक स्टॉक बताया था आपको, हाँ, इंडियन एक्सचेंज एनर्जी। जी दोस्तों, हम इसलिए बार बार बोलते हैं, लंबा वीडियो इसलिए बनाते हैं कि कुछ लोग बहुत स्वीप करना जान गए हैं, तो स्वीप करना जान गए तो हम भी आपको स्वीप करने के तरीके को समझने के बाद हम भी बड़ा वीडियो बनाना ज़रूरी समझ गए। जी दोस्तों, सिर्फ पैसा कमाना मत सीखिए, सिर्फ स्वार्थी बनना न सीखिए, हम बार बार कहते हैं दोस्तों, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि आप आधे अधूरे ज्ञान लें Intraday Tech Mumbai पे। और M B A B K V K Singh का एक ही टारगेट है, सभी लोगों को लूले को चलना और अंधे को देखना, बहरे को सुनना और गूंगे को बोलना। और आप लिख दीजिए कमेंट में और क्या, वो सिखा के रहेंगे। और ये मेरा वादा है, I I commitment to hundred percent sure and sure to all of you. उसके पहले अगर आप पहली बार आए हैं इस चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। Power Sector का ये पंद्रह पैसे का Penny शेयर कभी भी पंद्रह पैसा हो सकता, पंद्रह सौ हो सकता है, भाव है पंद्रह, पंद्रह पैसा। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह पैसा भाव है। और इस पंद्रह पैसे का भाव जो है आप एक लाख शेयर ले लीजिए पंद्रह हज़ार में, पंद्रह हज़ार में एक लाख शेयर ले लीजिए और तीन साल छोड़ दीजिए दोस्तों। जी हाँ, एक लाख शेयर मिल रहा है पंद्रह हज़ार में और ये Power Sector का है, Penny शेयर सबसे सस्ता शेयर है। Power Sector का सबसे सस्ता Penny शेयर भाव पंद्रह पैसा, कभी भी पंद्रह सौ हो सकता है। दूसरी तरफ बता देते हैं दोस्तों, हमारा नेट, हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो सर्च कर रहा है और सर्च करके मैं बताता हूँ कि इसकी सबसे पहले बता दें कि मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या इसकी है। इसकी मार्केट कैपिटलाई-, कैपिटलाइजेशन है दोस्तों, अभी तो इसका बहुत कम है, ये लगभग छः करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है इसका बस। और इसका जो अभी सेल्स जो है इस महीने माइनस में था, माइनस माइनस में था, डेढ़ करोड़ सेल्स भी कम हुआ था और ये अभी नुकसान में भी है, एक एक करोड़ पचहत्तर लाख नुकसान में है। और ये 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 डेप्ट, लेकिन डेप्ट फ्री है, कर्जा किसी तरह का कोई नहीं है इस स्टॉक में। इतना बढ़िया स्टॉक Power Sector का, इतना बढ़िया और इतना अच्छा स्टॉक हमें आज तक नहीं मिला दोस्तों, और ना ही अब मिलेगा। जी दोस्तों, सबसे अच्छा Power Sector का दोस्तों, Penny शेयर के पीछे मत भागिए, नहीं तो आपको Penny Penny वाले बर्बाद कर देंगे। और ये बर्बाद करने के बाद कहेंगे कि दोस्तों, और ऐसे ऐड वाले जो कहते हैं कि भाव अंठावन रुपया और टारगेट एक साल में अंठावन सौ रुपया, ऐसे वालों से सावधान रहिएगा, इसलिए कि पाँच दिन वो ऊपर सीढ़ी की तरह जाते हैं और तीसरा दिन आपको उस समय निकलेंगे जब चौथे दिन आप खरीदेंगे तो पाँचवें दिन बेच के निकल जाएंगे दोस्तों। जी हाँ, अगर पहली बार आए तो intraday Tech Mumbai को संपर्क संपर्क लीजिए और अगले वीडियो में ज़रूर आपको हम बताते हैं कि ये कौन सा स्टॉक आपको माला माल आज करेगा और इंट्राडे में निफ्टी फिफ्टी का और निफ्टी बैंक का जानने के लिए हर दिन एनालिसिस क्या होगा निफ्टी में सात बजे सुबह जरूर देखिए। उसके लिए बेल घंटी आइकन आइकन दबा लीजिए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।